हेलो दोस्तों, स्वागत है नई वीडियो में। आज डेट है 21 अगस्त। आज एक बार फिर से लाइव में आप लोगों के साथ आ चुका हूं। तो चलिए आज के साइकोलॉजी और ट्रैप ट्रेडिंग के बारे में बात करते हैं कि आज किस तरह का ट्रेड प्लान होने वाला है मेरा। तो आज है मंडे। तो मंडे में क्या होता है, जनरली दो दिन वीकेंड के बाद लोग, लोगों का माइंडसेट कैसा रहता है कि जल्दी से मार्केट ओपन होगा, जल्दी से हम ट्रेड ले लेंगे, जल्दी से यूट्यूब पे वीडियो पब्लिश करना है, यूट्यूब पे प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट भेजना है। ये सारे लोगों का माइंडसेट रहता है। जो भी यूट्यूबर्स होते हैं उन लोगों का ट्रेड जल्दी एग्जीक्यूट हो जाता है। वो लोग चाहते हैं क्योंकि ऑलरेडी जो है दो दिन छुट्टी रहता है तो सबको लगता है कि मैं जल्दी जल्दी स्टॉक मार्केट से पैसे कमा के निकल जाऊं। लेकिन मेरा यहाँ पे उल्टा रहता है, जब भी मंडे को मार्केट में हमेशा जो है बारह बजे के बाद ही एंट्री करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि बारह बजे के बाद ही एंट्री करूँ। क्यों? क्योंकि मैं बायस नहीं रहता हूँ। कई सारे लोग बायस रहते हैं कि दो दिनों छुट्टी के बाद मुझे ट्रेड करना है, आज हर हाल में ट्रेड करना है, तो वैसा कोई ज़रूरी नहीं है। मुझे अगर एंट्री मिलेगा, मेरी साइकोलॉजी में बैठेगा तो मैं ट्रेड करूँगा, नहीं मिलेगा छोड़ दूँगा। तो अभी क्या हो रहा है चलिए मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि हमने कुछ जोन्स मार्क किए हैं, जोन को कैसे ड्रॉ करना है सपोर्ट रेजिस्टेंस मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। फिलहाल मैं एक इंट्राडे में कैसे आपको बनाना है पाँच मिनट में, वो इसके ऊपर जल्द ही एक वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। तो अभी यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि मार्केट आज 21 तारीख यहाँ से ओपनिंग हुआ, तो इसके प्रीवियस चार्ट को हमें देखना ज़रूरी है। तो प्रीवियस चार्ट पे अभी क्या हो रहा है, अगर आप डाउन ट्रेंड, अगर आप सबसे पहले ट्रेंड को देखेंगे तो ट्रेंड क्या है, बच्चा बच्चा को पता है कि यहाँ से एक इस तरह का डाउन ट्रेंड आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे कुछ रेंज में मार्केट फंसा हुआ है, तो अभी इंट्राडे में आ जाते हैं फ़िलहाल, ठीक है। तो ये यहाँ पे आप देखेंगे प्रीवियस चार्ट पे क्या हुआ है, मार्केट यहाँ से ऊपर गया है, रेजिस्टेंस फेस किया, फिर यहाँ पे आया, देन ऊपर, फिर यहाँ पे आया, तो ये हमारा एक अच्छा जोन हो गया, ठीक है। ये हमारा सपोर्ट हो गया, यहाँ से मार्केट सपोर्ट गया लिया, ऊपर गया, यहाँ से सपोर्ट लिया, ऊपर चला गया, देन फिर यहीं पे मार्केट आया, फिर यहाँ पे मार्केट यहीं कहीं आज फ्लैट ओपनिंग हुआ, तो यहाँ से मार्केट ओपन गया, फिर यहीं पे इसी एरिया पे आ रहा है। बच्चा बच्चा को ये पता है कि ये एक अच्छा सपोर्ट बन चुका है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आके फिर से सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा, यहाँ पे इस तरह से छोटा छोटा कैंडलस्टिक बनाएगा, उन लोगों को थोड़ा सा प्रॉफिट दिखाएगा, देन उन सब का स्टॉप लॉस हिट करते हुए मार्केट नीचे आ सकता है। दूसरा केस क्या हो सकता है, अभी आप यहाँ पे देखिए इंट्राडे में क्या हुआ है, यहाँ पे यहाँ पे आप देखेंगे तो क्या हुआ, ओपनिंग कैंडल का जो ये डे लो होता है इसको यहाँ पे मार्केट ने ब्रेक किया, ये वाला कैंडल कुछ यहाँ पे थोड़ा बहुत एंट्री बना, दिन फिर यहाँ पे आ रहा है, इन लोगों का स्टॉप लॉस जाएगा, फिर यहाँ से धीरे धीरे करके यहाँ तक आएगा। या तो अगर हो सकता है यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करे तो क्या हो सकता है कि इस लेवल को भी ब्रेक कर दे, यानी कि जो हमारा सपोर्ट सा है कल का, यहाँ से सपोर्ट, यहाँ से सपोर्ट, यहाँ से सपोर्ट, यहाँ से सपोर्ट, फिर यहाँ से सपोर्ट, तो कई सारे लोगों के मन में ये बैठ चुका है कि ये वाला काफ़ी अच्छा सपोर्ट लेवल है। जैसे ही ब्रेक होगा हमें कौन साइड जाना है, पुट साइड जाना है। और जैसे ही रिटेल ट्रेडर पुट साइड में एंट्री करेंगे देन मार्केट यहाँ पे होल्ड करेगा काफ़ी देर, लगभग एक से डेढ़ घंटा, देन फिर उन सभी लोगों का स्टॉप लॉस इस तरह करके ऊपर चला जाएगा। तो मेरे पास अभी दो सिनेरियो है, दो प्लान है मेरे पास, ठीक है। अभी मैं कोई भी यहाँ पे ट्रेड नहीं करने वाला हूँ। सिंपल ये वाला इस तरह से हो के अभी ऊपर जा रहा है, ये फिर से यहाँ पे नीचे आएगा। यहाँ का बिहेवियर के अकॉर्डिंग ही मैं प्लान करूँगा। अगर यहाँ से ये इस तरह से नीचे, ये जो दोनों लाइन दिख रहा है, अगर ये नीचे डायरेक्टली ब्रेक कर देता है तो मैं यहाँ पे कॉल साइड के लिए प्लान करूँगा। यहाँ पे बिहेवियर देखते हैं, यहाँ पे एक से डेढ़ घंटा अगर होल्ड करता है नीचे तो मैं ऊपर यहाँ पे कॉल के साइड के लिए एंट्री ले लूँगा। लेकिन अगर ये यहाँ से यहाँ पे आता है, फिर से सपोर्ट जैसा बताता है, यहाँ पे आएगा, एक हैमर टाइप का कैंडल बनाएगा, छोटा सा बुलिश कैंडल बनाएगा, डोजी बनाएगा, छोटा सा इस तरह से यहाँ पे प्रॉफिट दिखाएगा लोगों का। तो यहाँ पे जैसे ही इस लेवल पे आएगा देन फिर हम यहाँ पे पुट का एंट्री बनाएंगे और नीचे तक का टारगेट रखेंगे। तो फिलहाल अभी मेरे पास दो प्लान है, अगर इन दोनों प्लान में से कोई भी एक प्लान में हमारा काम होता है तो हम एंट्री लेंगे, अदरवाइज़ ये भी हो सकता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर चला जाए, यहाँ से हो सकता है ऊपर चला जाए, यहाँ से फिर से नीचे ऊपर यहीं पे हो जाए, कुछ भी हो सकता है। तो अपने प्लान के अकॉर्डिंग ही मैं काम करूँगा। तो फिलहाल अभी वेट करते हैं, वीडियो को बंद करते हैं, जिस तरह से यहाँ पे बिहेवियर मार्केट का होगा फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ। गाइस यहाँ पे एक पुट की पोजीशन बन रहा है, इसके पीछे का रीज़न मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, इसके पीछे का साइकोलॉजी क्या है। जैसे कि मार्केट में देख सकते हैं कि जैसा कि मैंने पहले प्लान किया था कि मार्केट में इस सपोर्ट लेवल पे आएगा तो उसके बिहेवियर के अनुसार हम यहाँ पे प्लान करेंगे, बट यहाँ पे मार्केट यहीं से ऊपर चला गया। तो अब जो है हमारा अगला प्लान यहाँ पे क्रिएट हुआ। सबसे पहले ये तो हमारा फर्स्ट स्विंग, पहला स्विंग यहाँ पे ब्रेक किया, काफ़ी सारे रिटेल बायर आ गए, उनको यहाँ पे निकाल दिया एक छोटे से पुल बैक में। फिर मार्केट ने इस तरह से ऊपर गया, फिर देन यहाँ पे इसी वाले फर्स्ट स्विंग में यहाँ पे सपोर्ट की तरह बिहेव कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे ये बताइए कि मार्केट की क्या कोई शादी है जो आपको इनवाइट करेगा कि हाँ मैं अब ऊपर जाने वाला हूँ, अब आप मुझे यहाँ पे सी बाय कर लो, बाय कर लो। जैसे कि मार्केट ने यहाँ पे बाय बाय दिखाया, देन फिर उन लोगों का स्टॉप लॉस हिट किया, जो कि छोटे वीकेंड होते हैं उनका स्टॉप लॉस हिट किया, वो मार्केट से बाहर हो गए। देन फिर मार्केट इसको ब्रेकआउट किया यहाँ से मार्केट एग्जैक्टली अब देखिए एक बार सपोर्ट की तरह बताया, कुछ लोग और एंट्री बना लिए होंगे, फिर यहाँ से सपोर्ट की तरह ही ये बता रहा है। तो क्या मार्केट आपको इनवाइट करेगा कि आप जो है ट्रेड यहाँ पे ले लीजिए, मैं अब जो है ऊपर के साइड अच्छा खासा आपको टारगेट देने वाला हूँ। ऐसा बिल्कुल भी मार्केट में नहीं होता है। अगर मार्केट को ऊपर जाना होता तो ये मार्केट यहाँ से भी जा सकता है, एक छोटे से पुल बैक में कंटिन्यू जा सकता है, जा सकता था, बट यहाँ पे इतना टाइम स्पेंड करने का क्या कारण था? सिंपल सा इतना टाइम स्पेंड करने के पीछे यहाँ पे बायर्स, जो रिटेल बायर्स हैं, उनको यहाँ पे इकट्ठा कर रहा है मार्केट, ताकि वो यहाँ पे एंट्री ले लें। देन यहाँ से मार्केट बूम करते हुए इन सभी लोगों का स्टॉप लॉस हिट कर देगा। तो भी अभी देखते हैं क्या होता है इस ट्रेड में। तो इस ट्रेड में आप लोग बने रहिए, इस वीडियो को भी देखते रहिए, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। इस ट्रेड में जो है हमारा जो टारगेट रहेगा एंड रिस्क रहेगा वो 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। देन यहाँ पे 25 पॉइंट का, 25 पॉइंट का टारगेट रहेगा। 25 पॉइंट क्यों, वन इस टू टू मिल रहा है मुझे ईजिली। और यहाँ से मार्केट अगर बायर को इनवाइट कर रहा है तो इन लोगों का स्टॉप लॉस कहाँ पे होगा, इस स्विंग के नीचे, यहाँ यहाँ यहाँ, इधर कहीं पे स्टॉप लॉस होगा। अब इतना दूर तो कोई स्टॉप लॉस नहीं लगाया होगा, तो सिंपल जो है मार्केट इतना दूर आ सकता है। तो यही रीज़न है, क्योंकि यहाँ पे जो है आप यहाँ पे देखिए, अगर कोई यहाँ से बाई किया होगा इधर से तो स्टॉप लॉस कहाँ रखेगा, यहाँ रखेगा। सिंपल बहुत सारे यहाँ पे 17-18 पॉइंट 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाते हैं तो उनका इतना बड़ा स्टॉप लॉस आ जाएगा, जो कि ईजिली हमें मार्केट यहाँ से हिट करके दे देगा। तो अभी देखते हैं, वेट करते हैं। सिंपल सा जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा वो 10 पॉइंट का है, स्टॉप लॉस भी जा सकता है, इसमें मतलब कोई भी बड़ी बात नहीं है, मार्केट सुप्रीम है, सबसे आगे है, ठीक है। तो इस तरह का साइकोलॉजी है इस ट्रेड में। तो गाइज मुझे लग रहा है कि इस ट्रेड में एसएल होने वाला है, तो अभी देखते हैं कि क्या होता है, एसएल होता है या फिर नहीं। कैंडल्स यहाँ पे आ चुका है, हमारा स्टॉप लॉस 10 पॉइंट का है, यानी कि अगर एट द मनी पे बात करें तो हमारा लगभग जो स्टॉप लॉस आएगा वो एक लॉट पे आएगा। यहाँ पे जो 50 मल्टीपल जो है पे 5 करते हैं, 10 पॉइंट का है तो इसका आधा सिंपल सा, तो यहाँ पे लगभग ढाई सौ रुपये का जो है एसएल जाने वाला है। तो अभी देखते हैं क्या होता है, एसएल गया नहीं है। इस ट्रेड में मुझे लॉस लेना पड़ गया, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी स्पाइक मिल चुका है, तो यहाँ पे लॉस हुआ है। तो इस ट्रेड के पीछे का लॉजिक मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। काफ़ी सिंपल सा यहाँ पे लॉजिक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मार्केट में काफ़ी अच्छा एक स्ट्रेंथ यहाँ पे देखने को मिल रहा था। देन यहाँ पे आप मार्केट को देखेंगे तो छोटा पुल बैक, देन फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो सेम उसी लेवल से यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था। तो इस तरह से मार्केट जो है जब भी सपोर्ट लेता है, जब ऊपर जाना होता है तो डायरेक्टली ये ऊपर चला जाता है। इतना टाइम किसी को एंट्री करने के लिए मार्केट कभी भी नहीं देता है। Then फिर हमने यहाँ पे एक एंट्री बनाया, छोटा सा हमने टारगेट रखा, लेकिन हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, बट कोई नहीं, 10 में से 2-3 बार स्टॉप लॉस हिट होता है, 6-7 बार हमारा प्रॉफिट भी होता है। तो इसी तरह से रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करते हैं। बाकी दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।